नमस्कार दोस्तों, KUNDAN ACADEMY के हिंदी ज्ञान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम हिंदी भाषा का विकास देखेंगे। यह अपने आप में एक नया टॉपिक है दोस्तों। देखिएगा, हिंदी भाषा के विकास में सबसे पहले हम रूपरेखा देखेंगे। हिंदी भाषा में हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे, तो हम लास्ट में एक नज़र आपको दिखा रहे हैं रूपरेखा यहाँ पास, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। देखिएगा, रूपरेखा से ऐसा ये कि हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे हिंदी भाषा के विकास में, चूँकि ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है हिंदी का। देखिएगा, सबसे पहले हम भाषा परिवार देखेंगे, जिसमें हिंदी की, हिंदी की, हिंदी किस भाषा परिवार के अंतर्गत आती है ये देखेंगे। फिर दूसरा देखिएगा, यहाँ पास है भारतीय आर्य भाषा का वर्गीकरण। वर्गीकरण किया जाएगा कि हिंदी किस आर्य भाषा के अंतर्गत आती है, क्या इसका वर्गीकरण है। फिर तीसरा टॉपिक है, देखिएगा हिंदी भाषा के विकास का क्रम। हिंदी भाषा के विकास का सही क्रम क्या है ये देखेंगे, बहुत महत्वपूर्ण है, चूँकि प्राचीन काल से हिंदी जो है तो अब तक पहुँची है, तो किस क्रम में पहुँची है। हिंदी की आगे चौथा नंबर देखेंगे, हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति के बारे में कि हिंदी शब्द जो है तो किस भाषा का शब्द है, क्या कैसी व्युत्पत्ति हुई है। पांचवा टॉपिक देखेंगे, भारत के नौ हिंदी भाषी राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश। चूँकि आपको पता है कि भारत में नौ राज्य ऐसे हैं जहाँ जिनकी राजकीय भाषा हिंदी है और एक केंद्र शासित प्रदेश है जिसकी राजकीय भाषा हिंदी है। फिर आगे देखिएगा, जो छठवां नंबर टॉपिक है, यहाँ देखेंगे कि हिंदी भाषा की पांच उपभाषाएँ और अठारह बोलियाँ। देखिए दोस्तों, हिंदी की पांच उपभाषा है तथा अठारह बोलियाँ कौन कौन सी है, आगे इस टॉपिक में हम लोग देखेंगे। बहुत ही रोचक तथ्य है कि हिंदी कितनी उपभाषाओं से मिलकर बनी है और कितनी बोलियों से मिलकर, आगे देखेंगे। फिर सातवां टॉपिक यहाँ देखिएगा दोस्तों, यहाँ हिंदी भाषा के संबंध में संवैधानिक प्रावधान, भारतीय संविधान में क्या प्रावधान किए गए हैं हिंदी भाषा के लिए, तो यहाँ दो पॉइंट दिए हुए हैं। संविधान की आठवीं अनुसूची देखिएगा दोस्तों, इसमें बाईस भारतीय भाषाओं का उल्लेख है और जो दूसरा नंबर बताया गया है भारतीय संविधान का भाग सत्रह देखेंगे। भाग, भाग सत्रह में देखिएगा आर्टिकल जो है तीन सौ तिरालीस से लेकर जो है तीन सौ इक्यावन के मध्य का क्या तीन सौ इक्यावन के मध्य जो है तो राजभाषा संबंधी प्रावधान किए गए हैं। इन प्रावधानों को देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो विभिन्न आर्टिकल को देखेंगे, ये भी पढ़ाएँगे हिंदी भाषा में। फिर देखिएगा लास्ट टॉपिक यहाँ पास बताया गया है हिंदी से संबंधित विभिन्न आंदोलन, बहुत महत्वपूर्ण है। हिंदी से संबंधित विभिन्न आंदोलन एवं सभाएँ, तो ये विभिन्न प्रकार के आंदोलन और सभाओं को देखेंगे। तो ये रही दोस्तों रूपरेखा, इसी के आधार पर हम लोग आगे पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, हिंदी भाषा का विकास। अब देखिएगा आगे हम शुरू कर रहे हैं इस टॉपिक को। देखिएगा दोस्तों, चूँकि इतना लंबा टॉपिक है एक बार में नहीं पढ़ा जा सकता है, लेकिन इसके एक से अधिक वीडियो बन सकती हैं। आगे हम देखते हैं, तो देखिएगा यहाँ पास अगला टॉपिक हम शुरू कर रहे हैं हिंदी भाषा का विकास। देखिएगा दोस्तों, हिंदी विश्व की लगभग तीन हज़ार भाषाओं में से एक भाषा है। लगभग दोस्तों माना जाता है कि हिंदी सहित दुनिया में लगभग तीन हज़ार से अधिक भाषाएँ हैं, है ना। मिनिमम ये इस तरह आंकड़े बताए जा रहे हैं। देखिएगा हिंदी की आकृति या स्वरूप के आधार पर हिंदी वियोगात्मक या विश्लिष्ट प्रकार की भाषा है। क्या मतलब जो हिंदी की प्रकृति है या नेचर है इसका कैसा है, वियोगात्मक प्रकृति की है या कहते हो विश्लिष्ट मतलब व्याख्यात्मक प्रकृति की है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से देखिएगा जो इसकी प्रकृति या कैसी है, वियोगात्मक है और विश्लिष्ट है। इस प्रकार से देखेंगे भाषा परिवार यहाँ लिखा हुआ है दोस्तों। पहला टॉपिक जो हमने बताया था कि हिंदी भाषा का विकास में सबसे पहले भाषा परिवार देखेंगे, क्योंकि हिंदी की क्या किस परिवार के अंतर्गत आती है। जैसे दोस्तों इंसानों का परिवार होता है अपना, इसी प्रकार भाषाओं का भी अपना परिवार होता है। देखिएगा हिंदी भाषा परिवार के बारे में आगे हम डिटेल से बताने जा रहे हैं भाषा परिवार। ठीक है, तो इस टॉपिक को आगे हम पढ़ने जा रहे हैं। भारत में चार भाषा परिवार पाए जाते हैं। पहला भाषा परिवार देखिएगा भारोपीय भाषा परिवार। दोस्तों इसको इंडो यूरोपियन भाषा परिवार भी कहते हैं। ये भारत में सर्वाधिक बोली जाती है, लगभग तिहत्तर प्रतिशत क्षेत्र में ये बोली जाती है। क्या सेवेंटी थ्री प्रतिशत क्षेत्र में बोली जाती है, मतलब सर्वाधिक यही बोली जाती है। तो भारोपीय भाषा परिवार। फिर देखिएगा दूसरा भारत में कौन सी भाषा परिवार पाई जाती है, द्रविड़ भाषा परिवार। दक्षिण भारत की जितनी भी भाषाएँ हैं दोस्तों वो सब द्रविड़ भाषा परिवार के अंतर्गत आती हैं। देखिएगा लगभग उत्तर भारत की भाषाएँ जो होती हैं भारोपीय भाषा परिवार के अंतर्गत आती हैं, जिसमें हिंदी प्रमुख है। लेकिन जो दक्षिण भारत की प्रत्येक भाषा जैसे कन्नड़ हो गई कर्नाटक में बोली जाती है, तमिल तमिलनाडु में बोली जाती है, और गोवा में कोंकणी बोली जाती है, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में जो है तो तेलुगु बोली जाती है, ठीक है, उड़ीसा में ओडिसी बोली जाती है। तो प्रत्येक दक्षिण भारतीय राज्यों की, जैसे केरल में मलयालम, तो ये क्या है, प्रत्येक भारतीय राज्यों की अलग अलग भाषाएँ हैं और ये द्रविड़ भाषा परिवार के अंतर्गत आने वाली भाषाएँ हैं। ये 25 प्रतिशत क्षेत्र में बोली जाती हैं। ठीक है, फिर आगे देखेंगे चौथा भाषा परिवार जो है आस्ट्रिक भाषा परिवार है। भारत में आस्ट्रिक भाषा परिवार भी पाया जाता है जो कि 1.3 प्रतिशत क्षेत्र में बोली जाती है। फिर चौथा भाषा परिवार है कौन सा, चीनी तिब्बती भाषा परिवार। चीनी तिब्बती दोस्तों, चीनी और तिब्बती भाषा परिवार भी अपने भारत में है, जो नेपाल का तराई क्षेत्र है या चीन से जुड़ा हुआ क्षेत्र है या तिब्बत से जुड़ा हुआ क्षेत्र जो है, यहाँ लगभग जीरो पॉइंट सेवन प्रतिशत मामूली थोड़ा थोड़े भाग में जो है तो चीनी तिब्बती भाषा परिवार भी बोली जाती है। तो इस प्रकार से दोस्तों जो है तो भाषा परिवार रही है। अब आगे देखते हैं कि जो भाषा परिवार में के बारे में क्या फैक्ट हैं, बहुत महत्वपूर्ण आगे जानकारी हम देने जा रहे हैं आपको। देखिएगा यहाँ पास बताया जा रहा है दोस्तों कि भारत में बोले जाने वालों के प्रतिशत के आधार पर भारोपीय भाषा परिवार सबसे बड़ा भाषा परिवार है। जैसे कि अभी हमने बताया कि कितने क्षेत्र प्रतिशत क्षेत्र में बोली जाती है, सेवेंटी थ्री प्रतिशत क्षेत्र में बोली जाती है। तो भारत में सबसे ज़्यादा यदि कोई भाषा परिवार बोला जाता है तो कौन सा है दोस्तों? भारोपीय भाषा परिवार है। ठीक है, अब आगे देखिएगा, लिखा है यहाँ आगे, यहाँ बताया गया कि हिंदी भारोपीय भाषा परिवार की भाषा है, मतलब सबसे ज़्यादा हिंदी भारत में बोली जाती है। आगे दोस्तों हम आपको बताएंगे कि भारत में नौ राज्यों में हिंदी बोली जाती है और एक केंद्र शासित प्रदेश में, और दो राज्य ऐसे हैं या केंद्र शासित प्रदेश ऐसे जहां सेकंड राजभाषा का दर्जा प्राप्त की है। जैसे कह सकते हैं महाराष्ट्र में सेकंड राजभाषा है और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में सेकंड राजभाषा का दर्जा हिंदी को प्रदान किया गया है। लेकिन नौ राज्य ऐसे हैं जहां हिंदी को प्रथम कह सकते हैं या राजभाषा का दर्जा दिया गया है और एक केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है जिसको केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। तो आगे हम इनको विस्तार से पढ़ेंगे दोस्तों। अब आगे देखिएगा, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं हिंदी का विकास क्रम। हिंदी का क्या सही विकास क्रम है, यहाँ पर देखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। हिंदी के विकास क्रम को देख रहे हैं। भारत में भाषा का विकास आर्यों के आगमन से माना जाता है। दोस्तों ये आर्यों के आगमन से भाषा का परिवार आगमन से माना जाता है। आगे लिखा है आर्यों के साथ जो भाषा विकास, जिस भाषा का विकास हुआ उसे संस्कृत कहते हैं। क्योंकि आपको पता है कि भारत में मध्य एशिया से आर्यों का आगमन हुआ था और उनके द्वारा जिस सभ्यता की स्थापना की गई उसे वैदिक सभ्यता कहा गया और उनके द्वारा बोली जाने वाली जो भाषा थी दोस्तों तो संस्कृत भाषा हुआ करती थी। फिर आगे देखिएगा, लिखा हुआ है कि आर्य भारत के भारत में मध्य एशिया के सिंधु द्वार द्वारा भारत के पंजाब प्रांत में बसे। संस्कृत से जिस भाषा का विकास हुआ उसे भारतीय आर्य भाषा कहते हैं। दोस्तों यहाँ ये बताया जा रहा है कि भारत में आर्यों का आगमन मध्य एशिया से हुआ, जो कि सिंधु द्वार से भारत में आए थे और भारत के पंजाब प्रांत में पहली बार ये बसते हैं। ठीक है, पंजाब और अफगानिस्तान वाले क्षेत्र में ये पहली बार निवास करते हैं। ठीक है, फिर कहा जा रहा है संस्कृत में, संस्कृत से जिस भा, भारतीय भाषा का विकास हुआ उसे भारतीय आर्य भाषा कहा गया। ये बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट है दोस्तों। संस्कृत से किस भाषा का विकास हुआ है? भारतीय आर्य भाषाओं का विकास हुआ है। तो यहाँ देखिएगा, भारतीय आर्य भाषाओं को तीन भागों में बांटा गया है। यहाँ भारतीय आर्य भाषाओं का वर्गीकरण किया जा रहा है दोस्तों। एक वर्गीकरण है जो बहुत महत्वपूर्ण है, देखिएगा। यहाँ दिखाया जाता है जो भारतीय आर्य भाषा है इसको तीन मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है। देखिएगा यहाँ पर विस्तार से दिया हुआ है। पहला है प्राचीन आर्य भाषा, दूसरा है मध्यकालीन आर्य भाषा और तीसरा क्या है आधुनिक आर्य भाषा। आगे यहाँ दिया हुआ है। तो इन आर्य भाषाओं को हम देखेंगे, तीन भागों में वर्गीकरण किया गया है। यहाँ विस्तार से इसका वर्गीकरण देखेंगे।
अब देखिएगा, जैसे मैंने बताया जो पहला जो था तो कौन सा प्राचीन आर्य भाषा है। प्राचीन आर्य भाषा का टोटल यहाँ समय बताया जा रहा है पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लेकर पाँच सौ ईसा पूर्व इसका समय था। दोस्तों आपको याद होगा कि जब इतिहास आप पढ़ते हैं तो वैदिक सभ्यता का जो समय है पंद्रह सौ ईसा पूर्व से लगभग पाँच सौ ईसा पूर्व तक का ही माना जाता है। आप देखिएगा तो जो वैदिक सभ्यता का समय है वही क्या है, प्राचीन आर्य भाषा का समय है। देखिएगा प्राचीन आर्य भाषा और दूसरा कौन सा है, मध्य आर्य भाषा, और तीसरा है आधुनिक आर्य भाषा। इनका भी अपना अपना वर्गीकरण है, देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं नंबर वन प्राचीन आर्य भाषा को। प्राचीन आर्य भाषा को देखिएगा, यहाँ दो भागों में बांटा गया, यहाँ दिखाया हुआ है। पहला कौन सा है, लौकिक वैदिक संस्कृत, और दूसरा है लौकिक संस्कृत है। वैदिक संस्कृत का समय बताया जा रहा है दोस्तों पंद्रह सौ ईसा पूर्व से एक हज़ार ईसा पूर्व का जो समय है ये वैदिक संस्कृत का समय है। जब कहते हैं वैदिक, जब वेदों का निर्माण हुआ था वो वैदिक संस्कृत के अंतर्गत आता है। फिर देखिएगा वैदिक संस्कृत कालांतर में परिवर्तित होती है, अपना रूप चेंज करती है। क्योंकि समय के अनुसार हमने आपको पढ़ाया था, जब भाषा नामक टॉपिक पढ़ाया था, तो जो भाषा होती है तो समय और स्थान के आधार पर परिवर्तित होती है या परिवर्तनशील होती है। तो वैदिक सभ्यता जैसे जिसका समय आगे बढ़ता है, पंद्रह सौ से एक हज़ार ईस्वी के बीच वैदिक सभ्यता बोली जाती है, वैदिक संस्कृत है। और उसके बाद देखिएगा लौकिक संस्कृत का समय आता है। लौकिक संस्कृत का समय है एक हज़ार ईसा पूर्व से, क्या एक हज़ार ईसा पूर्व से पाँच सौ ईसा पूर्व दोस्तों, क्या पाँच सौ ईसा पूर्व तक लौकिक संस्कृत बोली जाती है। लौकिक का मतलब होता है लोग, मतलब लोगों की, मतलब इस लोक की बात, जब लोगों के लिए जो परलोक की बात करता था या देवताओं के बारे में या ऋचा, जिसके लिए ऋचा और मंत्र लिखे गए, वो क्या वैदिक संस्कृत हो गए। फिर जब लोग, लोगों के बारे में, लोगों के दुख सुख के बारे में, लोग सांसारिक घटनाओं के बारे में जब साहित्यकारों ने लिखना शुरू कर दिया तो उसको लौकिक संस्कृत कहा गया। और लौकिक संस्कृत का समय है एक हज़ार ईसा पूर्व से पाँच सौ ईसा पूर्व दोस्तों। तो ये दोस्तों प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का ये वर्गीकरण रहा। लेकिन आगे देखिएगा मध्यकालीन आर्य भाषा को हम बताने जा रहे हैं। एक और वर्गीकरण देखिएगा यहाँ पास, जो सेकंड हमने बताया था कि भारतीय आर्य भाषा को तीन भागों में बांटा गया, दूसरा नंबर कौन सा था, मध्यकालीन आर्य भाषा। तो मध्यकालीन आर्य भाषा को भी देखिएगा तीन भागों में बांटा गया। पहला पाली है, दूसरा प्राकृत भाषा और तीसरा अपभ्रंश यहाँ दिया हुआ है। तो पाली और प्राकृत इनका भी अपना समय है। जैसे ही लौकिक संस्कृत का समय गुजरता है आगे तो देखेंगे 500 ईसा पूर्व से एक ईस्वी तक, क्या 500 ईसा पूर्व से एक ईस्वी तक जो है तो पाली भाषा बोली जाती है, जो गौतम बुद्ध का जमाना हुआ था। दोस्तों इसको डिटेल से हम आगे पढ़ाएंगे, यहाँ केवल हम वर्गीकरण बता रहे हैं। तो पाली भाषा में गौतम बुद्ध ने उपदेश दिया था उस समय की जन सामान्य की, मतलब 500 ईसा पूर्व से एक ईस्वी के मध्य की जो भाषा थी, उस समय की जन सामान्य लोगों की जो भाषा थी पाली भाषा थी, है ना। फिर आगे देखिएगा पाली भाषा भी कई वर्षों बाद जो है तो लगभग देखेंगे इसका समय बताया जा रहा है लगभग एक ईस्वी से पाँच सौ ईस्वी तक में क्या होता है कि पाली भी गुजर जाती है और परिवर्तित हो जाती है और किसमें बदल जाती है? पाली बदलती है प्राकृत भाषा में। तो पाली का परिवर्तित रूप या कह सकते हैं पाली भाषा का अपभ्रंश क्या कहलाता है? प्राकृत को कहते हैं। ये जैन धर्म का समय चल रहा था उस समय दोस्तों महावीर स्वामी जो है तो जैन धर्म जैन धर्म के जो चौबीसवें तीर्थंकर हैं, इन्होंने पाली सॉरी प्राकृत भाषा में इन्होंने उपदेश दिया था। तो प्राकृत भाषा जो है तो जिस समय जैन धर्म का जन समय चल रहा था उस समय की जन सामान्य की भाषा क्या थी? प्राकृत भाषा थी। तो इसका समय है एक ईस्वी से लेकर के 500 ईस्वी तक। देखेंगे ईसा पूर्व गुजर गया है, अब एक ईस्वी से हम ईस्वी सन में आगे आ गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो एक ईस्वी से 500 ईस्वी तक जो है तो प्राकृत भाषा का समय हुआ करता था, जिसमें जैन उपदेशक इन्होंने साहित्य मतलब उपदेश दिया था। ठीक है, फिर आगे देखिएगा अगला नंबर आता है अपभ्रंश काल का। अपभ्रंश का समय आता है 500 ईस्वी से लेकर के 1000 ईस्वी तक। 500 ईस्वी से लेकर दोस्तों 1000 ईस्वी तक अपभ्रंश का काल आता है। अपभ्रंश का शाब्दिक अर्थ होता है दोस्तों परिवर्तित रूप या विक्षिप्त रूप या बिगड़ा हुआ रूप। तो देखिएगा पाली और प्राकृत का बिगड़ा रूप क्या कहलाया? अपभ्रंश कहलाया। इनको हम विस्तार से आगे की अगली वीडियो में हम आपको दिखाएंगे, क्योंकि अभी यहाँ वर्गीकरण हो रहा है, वर्गीकरण हम आपको बता रहे हैं और वर्गीकरण के पश्चात इसी को एक एक टॉपिक लेकर हम लोग पढ़ेंगे, इनकी विशेषताओं के बारे में जानेंगे, इनके साहित्य के बारे में जानेंगे और इनके साहित्यकारों के बारे में जानेंगे। ठीक है, तो भारतीय आर्य भाषाओं का तीसरा जो वर्गीकरण देखिएगा आधुनिक आर्य भाषा है। आधुनिक आर्य भाषा को भी देखिएगा यहाँ बांटा गया है किसमें? हिंदी, जो हिंदी का जो वर्तमान स्वरूप चल रहा है, तो हिंदी कब से शुरू होती है इसके बारे में देखा गया है। तो यहाँ पर हिंदी की प्राचीन और प्रारंभिक हिंदी के बारे में बताया गया है। जब आदिकाल या वीरगाथा काल का समय चलता है, जब हिंदी का डिंगल और पिंगल स्वरूप था, राजस्थानी स्वरूप था। फिर हिंदी जो है तो ब्रज अवधि होते गुजरते हुए साहित्यिक भाषा के रूप में होते हुए ब्रज अवधि से होते हुए हिंदी जो है तो कौरवी के बा कौरवी कहलाती है। फिर कौरवी जो है तो क्या खड़ी बोली बनती है। अमीर खुसरो का समय आता है, अमीर खुसरो जो है तो खड़ी बोली के प्रणेता माने जाते हैं। फिर धीरे धीरे दोस्तों क्या होता है, हिंदी आगे बढ़ती जाती है और वर्तमान में जो हिंदी का साहित्यिक रूप है इसको सर हिंदी या मानक हिंदी के रूप में जाना जाता है। तो इसका जो समय है एक हज़ार ईस्वी से आज तक माना जाता है। तो आधुनिक जब हिंदी देखेंगे, हिंदी हिंदी भाषा का जब इतिहास देखेंगे तो आधुनिक काल को भी जो है तो पांच भागों में बांटा गया। भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद और आधुनिक नई कविता का समय। तो आज तक कहा जा रहा है नई कविता का समय चल रहा है एक हज़ार ईस्वी से आज तक की समय किसका है? आधुनिक आर्य भाषाओं का है। अब आगे दोस्तों एक महत्वपूर्ण वर्गीकरण है, यहाँ हमने देखा टॉपिक है। इसी के आधार पर हम लोग आगे पढ़ेंगे, चूँकि ये पढ़ने का एक आधार बनेगा। यहाँ लिखा हुआ हिंदी भाषा के विकास का क्रम। हिंदी भाषा का विकास किस क्रम में हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है। देखिएगा दोस्तों, जैसा कि वैदिक सभ्यता में भारत में जब आर्यों का आगमन होता है तो आर्यों के द्वारा बोली गई भाषा क्या थी? संस्कृत थी। फिर संस्कृत बदल जाती है कई वर्षों बाद पाली भाषा में, फिर पाली बदलती है प्राकृत में, प्राकृत जो है अपभ्रंश में, अपभ्रंश बदल बदल जाती है अवहट्ट में, और अवहट्ट जो होती है तो किसमें बदलती है? प्राचीन या प्रारंभिक हिंदी में। और इस समय प्राचीन या प्रारंभिक हिंदी का जो समय था, कौन सा समय था चल रहा था? राजस्थानी हिंदी का समय चल रहा था। और राजस्थानी हिंदी की डिंगल और पिंगल जो है शैलियाँ थी, काफ़ी प्रचलित थी, है ना। और डिंगल भाषा शैली जो थी तो कर्कश और कठिन हुआ करती थी, जिसमें थोड़ा साहित्य का लेखन कम हुआ, लेकिन जो पिंगल भाषा शैली थी मधुर और कर्णप्रिय भाषा शैली थी, अतः इसमें बहुत ज़्यादा साहित्य लिखा गया और ये बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हो जाती है। और हिंदी का पहला महाकाव्य पृथ्वीराज रासो, जो कि चंद बरदाई द्वारा लिखा गया था, ये प्रारंभिक हिंदी में ही लिखा गया था, जो राजस्थानी हिंदी के रूप में जाना जाता है या पिंगल भाषा शैली में लिखा गया। फिर देखिएगा प्राचीन प्रारंभिक हिंदी आगे राजस्थानी हिंदी से कहाँ बढ़ती है, यहाँ लिखा हुआ है सर हिंदी या मानक हिंदी। वर्तमान में जो हिंदी या साहित्य का जो आधार है मानक हिंदी स्टैंडर्ड में अपने रूप में है, इसको स्टैंडर्ड हिंदी कहते हैं या सर हिंदी भी कहते हैं, या इसको मानक हिंदी कहते हैं, या इसको परिनिष्ठित हिंदी भी कहते हैं, या शुद्ध साहित्यिक हिंदी भी कहा जाता है। यह हिंदी का वर्तमान स्वरूप है दोस्तों। तो दोस्तों अगली क्लास में, अगले वीडियो में हम देखेंगे क्या हिंदी भाषा के जो विकास का भी हमने यहाँ लेक्चर शूट किया है। देखिएगा विकास का जो क्रम बताया है, यहाँ पास हम संस्कृत को अलग से बताएंगे जो लौकिक या वैदिक संस्कृत है, फिर पाली को, प्राकृत को, अपभ्रंश में, अवहट्ट, प्राचीन या प्रारंभिक हिंदी, इन क्रमों को एक क्रम से लगातार पढ़ेंगे, इनकी विशेषताओं के बारे में जानेंगे, इनके साहित्यकारों के बारे में, इनके साहित्य के बारे में जानेंगे, ठीक है। और यह मैंने रूपरेखा आपको बता ही दिया है कि इस रूपरेखा के आधार पर यहाँ देख लें ध्यान से आप लोग, इस रूपरेखा के आधार पर हम लोग पढ़ेंगे। तो अब देखिएगा यहाँ पास हमने क्या क्या पढ़ लिया, आज भाषा परिवार पढ़ लिया है, भारतीय आर्य भाषा का वर्गीकरण देख लिया है और हिंदी भाषा के विकास का क्रम देख लिया है। ये तीन चीज़ें आज की वीडियो हमने हम लोगों ने कवर किया है। अगले वीडियो में देखिएगा हिंदी शब्द की व्युत्पत्ति के बारे में देखेंगे, है ना, और हिंदी भाषा के अन्य उपभाषाओं के बारे में, अठारह बोलियों के बारे में, और जो हिंदी भाषी राज्य हैं उनके बारे में देखेंगे, और जो संवैधानिक प्रावधान किए गए हैं हिंदी के संबंध में वो चीज़ें देंगे, देखेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अगली वीडियो में मिलेंगे। गुड डे, धन्यवाद, मुस्कुराते रहे। और दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें। दोस्तों आपका सहयोग हमारे लिए बहुत ही मायने रखता है। गुड डे, धन्यवाद।